नमस्कार बहुत स्वागत आप देख रही हैं नेक्स्ट नाइन भक्ति सागर में हूँ अकाश नेक्स नैन वक्ति सैगर की special series में आज हम बात करने वाले हैं फैंग शुई की ये तो आप जानते ही हैं कि फैंग शुई के आधार पर हर कोई जीवन जीने की कोशिश कर रहा है साथ ही आपको ये भी बता दें कि आजकल भारत जैसे देश में भी फैंग शुई ने अपनी काफी तेजी से पकड़ बना ली है हर कोई आज साज सजावट से लेकर हर छोटी छोटी चीज़ों को फैंग शुई के आधार पर जीवन जीने में काफी जादा कारगरमान रहा है वहीं इसके लाब भी काफी जाधा होते हैं अगर हम चोटी-चोटी बातों को चोटी-चोटी चीजहों को किसी भी तरीके से किसी भी कारण से अगर नकार देते हैं तो हमें कहीं न कहीं फैंगशुई और वास्तुदोश का शिकार भी होना पण जाता है अगर आप अपने घर में、 अपने किसी भी bedroom में, drawing room में, कारेशित्र में, कारूबार, व्योपार या अगर आप इसको रखते हैं तो इसका लाब जरूर होता है तो चलिए आपको अपनी इस special report में बताते हैं आखर कौन से वो उपाए हैं कौन से वो रखने की तरीके हैं जो बहुत ज़ादा फाइदे मंद होते हैं आपको बता दें फैंग शुई के अनुसार सोने के सिक्कों से भरा समुद्री जहाज अगर आप अपने घर में रखते हैं तो आपके व्यवसाय में कारोबार में दो गुनी चोगुनी बड़ोतरी जरूर होगी और ये काफी जादा आपके लिए शुब हो जाएगा मन चाहा फल आपको मिलने लगेगा कारोबार में तरक्की भी होने लगेगी वहीं सोने के सिक्के से लदा हुआ जहाज का मुहू कभी भी दरवाजे की ओर नहीं होना चाहिए जिहां विशेश तोर पर ये बात आपको दिहान रखनी है आपके घर में अगर आप भी फैंग शुई का कोई समुद्री जहाज लगा रहे हैं तो इस बात का विशेश ध्यान रखें वहीं आपको बता दें भूलकर भी ओफिस के मुखधवार यानि की में गेट के ठीक सामने इसको नहीं रखना चाहिए वरना ये परिशानी का सामना भी आपको करा सकता है वहीं आपको समुद्री जहाज किसी व भंधित कोई परिशानी नहीं होगी आर्थिक समस्याओं का सामना बिलकूर नहीं करना पड़ेगा साथ ही आपके जीवन में बहुत जादा खुशियां भी आने लगेंगी इससे आपको नोटों से आपकी तेजूरी हमेशा हमेशा के लिए भरी नजर आएगी साथ ही अगर के साथ तब तक के लिए आप देखते रहें बने रहें नेक्स्ट नाइन वक्ति सागर के साथ नमस्कार